भाजपा के वरिष्ठ नेता नरेंद्र मोदी को सर्वसम्मति से एनडीए संसदीय दल का नेता चुना गया। रविवार को लेंगे तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वरिष्ठ भाजपा नेता लालकृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी और रामनाथ कोविंद से की मुलाकात। भारतीय रिजर्व बैंक ने लगातार आठवीं बार रेपो दर में नहीं किया कोई बदलाव, छह दशमलव पाँच प्रतिशत पर ही रखा बरकरार। और सब जूनियर और जूनियर पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में छत्तीसगढ़ के धनराज कंदरा ने बनाया वर्ल्ड रिकॉर्ड, उनसठ किलो वजन वर्ग में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं अंकित मिश्रा और अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए ने सर्वसम्मति से नरेंद्र मोदी को अपना नेता चुना है। वे रविवार को तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। आज नई दिल्ली में एनडीए संसदीय दल की बैठक के दौरान वरिष्ठ भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह ने श्री मोदी को एनडीए का नेता चुनने का प्रस्ताव रखा और एनडीए के सभी घटक दलों के नेताओं ने इनका समर्थन किया। प्रस्ताव का समर्थन करते हुए केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने कहा कि यह सिर्फ एनडीए संसदीय दल की बैठक में बैठे नेताओं की नहीं, बल्कि इस देश के 140 करोड़ लोगों की इच्छा है। भाजपा के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह सुनिश्चित करने के लिए पूरे समर्पण के साथ काम किया है कि देश समृद्ध और महाशक्ति बने। इस अवसर पर बोलते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि एनडीए उन दलों का समूह नहीं है जो सत्ता के लिए एक साथ आए हैं, बल्कि यह राष्ट्र प्रथम की भावना के साथ काम करने के लिए प्रतिबद्ध गठबंधन है। श्री मोदी ने कहा कि आज देश की जनता ने एनडीए को 22 राज्यों में सरकार बनाकर सेवा करने का अवसर दिया है।
साइंस सच्चे अर्थ में भारत की असली जो स्पिरिट है, जो भारत का आत्मा है, भारत की जड़ों में जो रचा बसा है, उसका एक अर्थ में प्रतिबिंब है। हमारे देश में 10 ऐसे राज्य जहां हमारे आदिवासी बंधुओं की संख्या प्रभावी रूप से है, निर्णायक रूप से है। जहां इस आबादी आदिवासियों की ज्यादा है, ऐसे 10 राज्यों में से 7 राज्यों में एनडीए सेवा कर रहा है।
इस मौके पर छत्तीसगढ़ के 10 सांसद, प्रदेश के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय, उप मुख्यमंत्री अरुण साव, विजय शर्मा के अलावा सरोज पांडे और लता उसेंडी भी मौजूद थी। एनडीए के संसदीय दल का नेता चुने जाने के बाद भाजपा के वरिष्ठ नेता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संसद के सेंट्रल हॉल से सीधे भाजपा नेता भारत रत्न लाल लालकृष्ण आडवाणी के घर पहुंचे। यहां उन्होंने आडवाणी से मुलाकात की और उनका आशीर्वाद लिया। उसके बाद श्री मोदी भाजपा के वरिष्ठ नेता मुरली मनोहर जोशी और पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के घर भी पहुंचे और उनसे भी मुलाकात की। उल्लेखनीय है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समय समय पर श्री आडवाणी और श्री जोशी से मुलाकात करने उनके घर जाते रहे हैं। इससे पहले जब श्री आडवाणी को भारत रत्न दिया गया था, तब श्री मोदी उनके आवास पहुंचे थे। छियानवे वर्षीय श्री आडवाणी भाजपा के संस्थापक सदस्य हैं। वे अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में उप प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा में रेपो दर छह दशमलव पाँच प्रतिशत पर ही रखने का फैसला लिया है। शीर्ष बैंक ने लगातार आठवीं बार रेपो दर में कोई बदलाव नहीं किया। स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी एसडीएफ दर छह दशमलव दो पाँच प्रतिशत पर और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी दर तथा बैंक दर छह दशमलव सात पाँच प्रतिशत पर ही रखी गई है। मौद्रिक नीति समिति ने दो के मुकाबले चार के बहुमत से ये फैसले लिए हैं। समिति ने आर्थिक वृद्धि को बढ़ावा देने के साथ साथ मुद्रास्फीति को लक्ष्य के भीतर रखने पर बल दिया। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा कि मुद्रास्फीति और आर्थिक वृद्धि का संतुलन अनुकूल रहा है। उन्होंने कहा कि मौद्रिक नीति की प्रतिबद्धता मुद्रास्फीति को चार प्रतिशत के भीतर रखने की है। श्री दास ने कहा कि मौद्रिक नीति समिति सामान्य मानसून के अनुसार अनुमान के बीच खाद्य मुद्रास्फीति पर नजर बनाए रखेगी। रिजर्व बैंक ने वर्तमान वित्तीय वर्ष के लिए आर्थिक वृद्धि दर अनुमान सात प्रतिशत से बढ़ाकर सात दशमलव दो प्रतिशत कर दिया है।
Rise in global capability centers, that is GCCs, in India has provided a significant boost to India's software and business services exports. India, with an expected 15.2% share in world remittances in 2024, continues to be the largest recipient of remittances globally. Overall, the current account deficit for the current year, that is 2024-25, is expected to remain well within its sustainable level. On the external financing side, foreign portfolio investment, that is FPI flows, surged in 23-24, with net FPI inflows of around of uh, US dollar 41.6 billion. Since the beginning of 2024-25, however, foreign portfolio investors have turned net sellers in the domestic market with net outflows of US dollar 5 billion till June 5.
गौरतलब है कि शीर्ष बैंक की मौद्रिक नीति समिति की तीन दिन की बैठक 5 जून को शुरू हुई थी। भारतीय खिलौना उद्योग को विनिर्माण और निर्यात दोनों स्तरों पर बढ़ावा देने के उद्देश्य से टॉय एसोसिएशन ऑफ इंडिया के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल संयुक्त अरब अमीरात पहुँचा है। प्रतिनिधिमंडल ने दुबई में भारत मार्ट का दौरा किया और अबू धाबी में भी संभावनाएँ तलाशी। भारतीय खिलौना उद्योग को स्थानीय विनिर्माण को प्रोत्साहित करते हुए वर्ष 2020 में एक बड़ा बदलाव मिला। इससे आयात 50 फीसदी से अधिक कम हो गया और निर्यात 240 फीसदी बढ़ गया है। टीएआई के अध्यक्ष अजय अग्रवाल ने कहा कि भारतीय निर्माता अब आवश्यकताओं के अनुसार अच्छी गुणवत्ता वाले उत्पाद, पैकेजिंग और परीक्षण की पेशकश करते हैं।
Our main purpose is to promote the Indian toys in this region because earlier it was very negligible export from India to the UAE, but now after the SEPA FTA government FTA between the two countries, so now there is duty free toys coming from India in UAE. This is a boost of the industry. So I hope in coming years we will do big business in this region.
TAI Bharat के खिलौना उद्योग की अग्रणी आवाज बनी हुई है, जो वैश्विक मंच पर भारतीय निर्मित खिलौनों की गुणवत्ता और विधिवत्ता को प्रदर्शित करती है। उनकी वार्षिक प्रदर्शनियों ने 7000 से अधिक खरीदारों और विक्रेताओं को जोड़ा है, जिससे महत्वपूर्ण व्यवसाय उत्पन्न हुआ है और भारतीय खिलौनों की उत्कृष्टता को उजागर किया है। श्रीलंका में भारत के उच्चायुक्त संतोष झा ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस से पहले कोलंबो के स्वामी विवेकानंद सांस्कृतिक केंद्र में योग महोत्सव का औपचारिक उद्घाटन किया। दस दिवसीय योग महोत्सव 13 से 22 जून तक श्रीलंका के विभिन्न प्रतिष्ठित स्थानों पर आयोजित किया जाएगा। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
दादू, आपका तारा मतलब?
बहुत प्यारा, बिल्कुल तुम्हारे जैसा।
पापा, ऑनलाइन फॉरेक्स ट्रेडिंग पर best offer, high returns, bonus deposit और इनाम जीतने का मौका।
हाँ बैल मुझे मार मतलब?
मुसीबत को बुलाना तुम्हारे पापा जैसे। आरबीआई कहता है आकर्षक ऑफर्स का लालच देने वाले अनधिकृत प्लेटफॉर्म्स पर फॉरेक्स ट्रेडिंग करना यानी अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना।
इसका मतलब?
इन्हीं से पूछो।
समझा पापा।
आरबीआई कहता है
जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। रायगढ़ नगर निगम ने बारिश से निपटने के लिए तैयारियां शुरू कर दी है। निगम द्वारा अभियान चलाकर शहर के नालों, पुल, पुलियों की साफ सफाई की जा रही है। बारिश में जल भराव की स्थिति से निपटने के लिए टीम भी बनाई गई है। निगम आयुक्त सुनील कुमार चंद्रवंशी ने स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों, कर्मचारियों और संबंधित सफाई दरोगा को नाले सफाई अभियान का लगातार निरीक्षण करने और अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने बताया कि बारिश से पहले शहर की साफ सफाई व्यवस्था दुरुस्त कर ली जाएगी।
जो मोस्ट ऑफ जो एरिया है जहाँ पर जल भराव की स्थिति थी उसमें जो है प्रथम बार की स्थिति में जो है सफाइयाँ हो गई हैं। बड़े नालियों में पोकलान अभी चल रहा है, तो संभवतः हम जो है जून के फर्स्ट वीक तक के सभी नालों और नालियों को जो है साफ़ करने की स्थिति में रहेंगे। और इस दौरान जो है कर्मचारियों की ड्यूटीज़ लगाई जाएगी ताकि अगर अचानक बारिश होती है तो ये जो कर्मचारी हैं वो दिन में या रात में या किसी भी स्थिति में जो है संसाधन के साथ उपस्थित रहें और जल भराव की स्थिति से निपट सकें।
निगम आयुक्त सुनील कुमार चंद्रवंशी ने शहर में जल भराव की स्थिति वाले क्षेत्रों का निरीक्षण किया और आवश्यक उपाय करने के निर्देश दिए। इस दौरान मोहल्ले वासियों से भी कमिश्नर ने चर्चा की। लोगों ने बताया कि प्लॉटिंग होने और नाले से पानी निकासी बाधित होने के कारण बरसात के दिनों में जल भराव की स्थिति निर्मित होती है। कमिश्नर ने समस्या का जल्द ही समाधान करने का आश्वासन दिया है। राजस्थान के श्री गंगानगर में आज से राष्ट्रीय सब जूनियर और जूनियर पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता शुरू हो गई है। स्पर्धा के पहले दिन छत्तीसगढ़ के खिलाड़ी धनराज कंदरा ने उनसठ किलो वजन वर्ग में 110 किलो बेंच प्रेस लिफ्ट कर नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है। उल्लेखनीय है कि बेंच प्रेस प्रतियोगिता की समाप्ति तक धनराज प्रथम स्थान पर चल रहे हैं। अभी डेड लिफ्ट के तीन राउंड होना बाकी है। इस वर्ग में धनराज का मुकाबला जम्मू कश्मीर और झारखंड के खिलाड़ियों के साथ है। अब कुछ खबरें जिलों से।
बेमेतरा जिला अस्पताल में आयुर्वेद चिकित्सा केंद्र आयुष विंग शुरू हो गया है। कलेक्टर रणबीर शर्मा ने इसका शुभारंभ किया। आयुर्वेद चिकित्सा केंद्र में विभिन्न प्रकार की आयुर्वेदिक उपचार सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाएँगी, जिसमें पंचकर्म, हर्बल उपचार और योग शामिल हैं। इस केंद्र में विशेषज्ञ चिकित्सकों की टीम नियुक्त की गई है। जगदलपुर के ज्ञानगुड़ी केंद्र के चौसठ में से 25 बच्चों का चयन राष्ट्रीय पात्रता और प्रवेश परीक्षा नीट के लिए हुआ है। सफल हुए सभी बच्चों से बस्तर कलेक्टर विजय दयाराम के ने मुलाकात कर उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। उन्होंने बच्चों को चिकित्सक बनकर वापस बस्तर क्षेत्र में सेवाएँ देने की अपील की। इस अवसर पर पुलिस अधीक्षक सलभ सिन्हा और जिला पंचायत सीईओ प्रकाश सर्वे भी मौजूद थे। राष्ट्रीय म्यू थाई चैंपियनशिप में छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों के शानदार प्रदर्शन पर खेल मंत्री टंकराम वर्मा ने बधाई और शुभकामनाएँ दी है। गौरतलब है कि गुवाहाटी में 25 से 30 मई तक म्यू थाई चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था। इस प्रतियोगिता में छत्तीसगढ़ के चार खिलाड़ियों ने स्वर्ण पदक और तीन खिलाड़ियों ने कांस्य पदक जीता। इस चैंपियनशिप में उनतीस राज्यों के लगभग 850 खिलाड़ियों और अधिकारियों ने भाग लिया था। डोंगरगढ़ पुलिस ने चोरी के जेवरात के साथ एक नाबालिग सहित तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। डोंगरगढ़ पुलिस एसडीओपी आशीष कुंजाम ने बताया कि आरोपियों में निजी स्कूल की एक महिला शिक्षिका भी शामिल है, जो चोरी का माल सराफा बाजार में बेचने का काम किया करती थी। आरोपियों ने 30 मई को कालकापारा में एक सूने मकान को निशाना बनाया था, जिसके बाद पुलिस उनकी तलाश कर रही थी। दुर्ग पुलिस ने डेढ़ कुंटल गांजे के साथ तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। जब्त गांजे की कीमत करीब 60 लाख रुपए आंकी गई है। दुर्ग क्राइम डीएसपी ऋचा मिश्रा और अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक सुखनंदन राठौर ने प्रेस वार्ता में यह जानकारी दी। ये आरोपी उड़ीसा से मालवाहक गाड़ी में दूसरे सामानों के साथ गांजा की तस्करी करते थे। पुलिस ने इस मामले में पाँच वाहन भी जब्त किए हैं। इसी के साथ यह समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।